Welcome back my channel educational rk point. तो आज की आपकी टॉपिक है reasoning की पंच लाइन, जो आपके एग्जाम के टॉपिक से एकदम मिलते जुलते प्रश्न है। तो आज हम जानेंगे पंच लाइन। reasoning की ऑलमोस्ट सारी टॉपिक क्लियर हो चुकी है, बस एक और टॉपिक बचा हुआ है, लास्ट टॉपिक। वो टॉपिक क्या है तो सिचुएशन एंड रिएक्शन, बस लास्ट टॉपिक है। मैंने आपको एनालिटिकल और लॉजिकल दोनों reasoning करा दिया है, तो आपको अब जिस चीज़ से भी क्वेश्चंस आएंगे वो होंगे। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, चैनल पर नए हो, अभी देख रहे हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे वाला छोटा सा बेल आइकन क्लिक कर दीजिए। और पुराने हैं तो बस लाइक एंड शेयर कर दीजिए। चलिए, तो ये पंच लाइन उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ, हमारे ग्रुप में जुड़ने के नियम और बुक खरीदने के नियम दोनों अलग है। तो आप लोग 9693414894 ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप व्हाट्सअप पे सब मैसेज कर सकते हो और कॉल करने, बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो तो ही कॉल करें, वरना कॉल ना करें। मैं आपको बता दूं, दूसरी बात कि आप इस ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो कुछ नहीं, Google Pay या Phone pay अगर आपका नहीं है तो किसी और के भी Google Pay या Phone pay से आप 200 पे कर देना, Screenshot मुझे सेंड कर देना। Google Pay करोगे तो आपको हमारा नाम अनोखी सीरियल शो करेगा और Phone pay करोगे तो आपको हमारा नाम प्रीति शो करेगा। तो देख लेना और दोनों में कंफ्यूज मत होना। Screenshot सेंड कर देना, आपको जोड़ दिया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं आपको बुक के लिए मैं आपको बता देती हूँ, एक जस्ट ए सेकेंड। तो ये आपको बुक्स दिख रहे होंगे, ये बुक नहीं, ये पीडीएफ है, आपके घर नहीं आएंगे डिलीवरी। इसका 149 चार्जेज है। अंतिम दिनों 10 दिनों के लिए बुक काफ़ी अच्छी है, अगर जिसमें जीके है काफ़ी अच्छे हैं, हिंदी काफ़ी अच्छे हैं, तो आप क्या कर सकते हो, आप इसे खरीद सकते हो। 149 का है, इसे आप चाहते हो परचेज करना तो नीचे link दिया है तो उसे परचेज कर लीजिए। आज शाम में मैं आपको अपना पहले क्लास का शेड्यूल बता दूं तो आज आपका टीचिंग एप्टीट्यूड होगा 12:40 में, जीके होगा वो भी कि बिहार स्पेशल आपका, तो वो भी इसी चैनल पर। फिर Gk with prity पर, यानी कि जो हमारा सेकेंड चैनल है 5 बजे वहां पे जीके होगा, तो जाकर जरूर देखें। आइए अब हम क्वेश्चंस करते हैं कि पंच लाइन है क्या। पहले तो ये जानिए कि पंच लाइन है क्या। तो पंच लाइन क्या है बता देती हूँ। थ्योरी पंच लाइन में वैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिसमें स्टेटमेंट देकर या डॉट डॉट देता है और बताना होता है कि वो डॉट डॉट के पर क्या आएगा, ठीक है ना। अगर आपका आंसर एक हुआ तो आंसर एक सही होगा, दो हुआ तो दो आंसर सही होगा, दोनों सही होगा, बोथ वन और टू। अगर कोई भी सही नहीं हो तो वन आंसर और टू आंसर होगा। अब हम इसे क्वेश्चन से समझेंगे कि पंच लाइन है क्या, पहले ये जान लीजिए। हम अपने दैनिक जीवन में अनेक कथनों का प्रयोग करते हैं, लेकिन कभी-कभी हमारे मुंह से ऐसे वर्ड्स निकलते हैं जो क्या होते हैं, बहुत ही हास्य पदक होते हैं, यानी कि हंसने योग्य होते हैं। उसे ही हम पंच लाइन, कैसे हमारा पंच लाइन क्या है, सबका यही नारा है, एक सरकारी सीट हमारा है। तो this is punch line, यानी कुछ ऐसे वर्ड्स जो क्या हो गए, हास्य पद होते हैं। आइए अब हम इसे क्वेश्चन से करेंगे, क्वेश्चन समझेंगे। आपको मैं थ्योरी की पीडीएफ टेलीग्राम पर दे दूंगी, आप लोग पढ़ लीजिएगा।
जस्ट लाइक इसे उदाहरण से समझते हैं। ए ने बी से कहा, क्या तुम भूल गए कि तुम्हें मुझे पाँच सौ रुपये उधार दिए थे? बी ने कहा, नहीं, मैंने प्रयास तो बहुत किया, परंतु मैं भूला नहीं। कहते हैं ना कि मैंने प्रयास तो बहुत किया, बट मैं भूला नहीं। हाँ, मैं भूल गया। पहला कथन क्या था? हास्यजनक था, क्योंकि बी कहता है मैंने भूलने का प्रयास तो किया लेकिन कहा नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दोनों क्या है? उपयुक्त है। कोई कहता है ना, हाँ मैं भूल गया, जाओ जाओ, पैसा नहीं दूंगा। तो इस तरीके की ये होती है पंचलाइन। आपने क्या समझा? जो हास्य पदक मुद्दा यानी कि हंसने का विषय बने, आपको हंसाने के लिए बने, उसे हम कहते हैं पंचलाइन। आइए अब हम इसे क्वेश्चन से करेंगे। जज कहते हैं ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर। तो दोषी कहता है श्रीमान मैं शोर नहीं कर रहा था, कृपया एक कॉफी लेकर आइए। होता है ना, तो कहते हैं ना वकालत कॉलेज जैसे कि आप जाते हो तो वहां पे कहता है ना एक कप कॉफी लेके आइए इसे। तो पहला ये क्या है? पहला हास्यजनक नहीं, इसमें हंसने वाली बातें तो है नहीं। दूसरा क्या है? एक कप कॉफी लाइए, तभी तो जज कहेगा ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, यानी कि उनकी बात जो नहीं मान रहा हो। तो दूसरा क्या है? हास्यजनक है, इसलिए ये वाला आंसर हो गया यहाँ पे बी नंबर। I hope कि आपको समझ में आ गया हो। वह लेख बहुत उपयाऊ उबाऊ था, यानी कि वह जो लेख था बहुत क्या है? उबाऊ था, उसे पढ़कर मुझे नींद आ गई। यह किस विषय पर है? अनिद्रा की समस्या, ड्रग्स एवं हमारे जीवन पर हानिकारक प्रभाव। तो यहाँ पे एक है कि उबाऊ विषय था, अनिद्रा की समस्या ही होगी, दूसरा नहीं हुआ। क्यों? दूसरा आपको पढ़कर आपको ऐसा लगता है कि यह हास्यजनक है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। I hope कि आपको ये चीजें समझ में आई। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। एक डॉक्टर ने अपने रोगी से को चेतावनी दी, तुम्हें धूम्रपान रोक देना चाहिए, अन्यथा तुम मेरे सोफे में आग लगा दोगे, मेरे भुगतान करने के लायक नहीं रहोगे। बताइए। तो जाहिर सी बात है कि इसमें आपको दोनों से हंसी है, अरे तुम मेरे सोफे में आग लगा दोगे, तुम अगर धूम्रपान नहीं रोकोगे तो, जो हास्य पदक हो, मेरे भुगतान करने के तुम लायक भी ना रहोगे, पहले ये कहीं स्वर्ग ना चले जाओ। तो यानी कि सी नंबर होगा, इसमें दोनों क्या है? हास्य पदक है। आपने क्या समझा पंचलाइन से? ऐसे क्वेश्चंस जिसमें बहुत ज्यादा हास्यजनक हो या गुस्से से भरा कुछ हो तो उसे हम पंचलाइन कहते हैं। आपकी आप क्लियर हो? जज, क्या तुम दोषी हो? साहब मैं दोषी नहीं हूं, मैंने अभी तक तो निर्णय ही नहीं लिया कि मैं दोषी हूं या नहीं। क्या होगा इसका आंसर? बिल्कुल ये तो नॉर्मल सेंटेंस है, ये तो हास्यजनक है ही नहीं क्योंकि वो तो सारे कहते हैं। तो आंसर क्या हो गया? बी, मुझे तो पता ही नहीं था कि मैं इतनी भी बदमाश हूँ, ये भी कहते हैं ना आप लोग। तो ये क्या हो गया? हास्यजनक हुआ। क्या तुम्हारी पत्नी ने तुमसे लड़ना छोड़ दिया? बताइए। हाँ वह मर गई, नहीं अभी तक वो जीवित है लड़ने के लिए। क्या होगा बताइए आंसर? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। इसमें दोनों क्या है? हास्य पद है।
समझ में आया? यस या नो कहिए। एक बच्चा अपनी माँ से, माँ मुझे जोकर बहुत पसंद है, मुझे जोकर ला ला कर दिखाओ। ठीक है बेटा, कल चलेंगे। अपने पिताजी को जाकर देख ले। कौन सा है इसमें हास्यजनक? जाहिर सी बात है आपके माइंड में क्या आंसर आया है, तो बिल्कुल अपने पिताजी के जाकर देख लो, वही जोकर है। यानी कि एक बच्चा क्या है, अपनी माँ क्या अपने बच्चे को कह रही है अपने पति के लिए, तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। तो क्या पंच लाइन आपका क्लियर हुआ? अगर क्लियर हुआ तो कमेंट में जरूर लिखिए यस यस यस। अगर क्लियर नहीं हुआ तो आप लिख सकते हैं नो नो नो। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आइए, मैंने अपने कुत्ते को लहसुन खिलाया, उसके मुंह में गंदी महक आ रही थी, कल से वो प्याज ना मांगने लगे। चलिए बताइए। तो मैंने अपने कुत्ते को लहसुन खिलाया, कल से वो प्याज ना मांगने लगे, इसी के लिए हमने उसे क्या है, लहसुन खिला दिया। तो दूसरा क्या है, हास्यजनक है, लेकिन पहला क्या है, नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं। पत्नी, मुझे लगता है कि हमारी नौकरानी ने दो नए तौलिए चुरा लिए हैं। कौन से तौलिए? पति ने पूछा। जो हमें उपहार में मिले थे, जो हम मुंबई के होटल से उठा कर लाए हैं। तो जाहिर सी बात है इसमें कौन से आपको हंसी वाली फीलिंग आ रही है, तो बी नंबर, होटल से जाओ तो तौलिए चुरा कर लाओ। ये क्या हो गई, हास्यजनक है। और ये क्या हो गए, ये तो नॉर्मल सेंटेंस है। तो नीचे यहाँ पे क्वेश्चंस आपको दिख रहा होगा, प्रैक्टिस के लिए मैं पीडीएफ लगा देती हूँ, वहां से जाइए आप लोग इस क्वेश्चंस को solve कीजिए। टोटल कितने क्वेश्चन है, तो टोटल 18 क्वेश्चन है, जिसमें से मैंने 8 आपको करवा दिया है। तो इस 18 क्वेश्चंस को आप solve करें, देखिए कि आपको समझ रहे हैं या नहीं। अगर आपको ये टॉपिक अच्छी लगती है, क्योंकि ये बहुत छोटी टॉपिक थी इसलिए हमने यहाँ पे पढ़ा दिया आपको। अगर आपको थोड़ी भी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे लोगों के पास पहुंचाए, तो अरे आपका और हमारा चैनल आगे तक जाएगा। Thank you for watching us. और दूसरी बात कि मैं खबरी पर अगर जीके बनाती हूँ तो उसे ज़रूर से ज़रूर सुने। Educational rk point हमारा खबरी पर चैनल है, नीचे link दिया है, वहाँ से जाइए, डाउनलोड कीजिए आपको और वहाँ से आप सुन सकते हैं। आपकी जीके बहुत ही अच्छी हो जाएगी। Thank you.